ॐ श्री परमात्मने नमः। ॐ श्री गुरुभ्यो नमः। ॐ श्री ऋषिभ्यो नमः। सर्वेभ्यो नमो नमः। देववाणी संस्कृतम् ई गुरुकुलं प्रति भवतां सर्वेषां हार्दं स्वागतम्। मित्राणि, अद्य वयं रचनानुवादकौमुद्याः षोडशम् अभ्यासं पठिष्यामः। समीचीनम्? आइए सोलहवां अभ्यास पढ़ते हैं। पंद्रह अभ्यास तक हमने षष्ठी विभक्ति के जितने भी नियम इस पुस्तक के अंदर बताए गए हैं वो पढ़ लिए, अर्थात षष्ठी, पंचमी, चतुर्थी, तृतीया, द्वितीया, प्रथमा। अब एक विभक्ति बच गई है सप्तमी। सप्तमी विभक्ति को ये सोलहवें और सत्रहवें अभ्यास में पूर्ण कर देंगे। ठीक है, तो आइए हम सप्तमी विभक्ति का ये प्रथम अभ्यास पढ़ना आरंभ करते हैं। सोलहवां अभ्यास शब्दकोश। युष्मद तू, ये सर्वनाम है। सिंह सिंह शेर। प्रातः कालः प्रातः काल मॉर्निंग। मध्याह्नः दोपहर। सायंकालः सायंकाल। मार्गः मार्ग। निशा रात्रि। तो ये सात शब्द हैं, इनको याद करना है। अब आइएगा ख विभाग रूट्स। सेव सेवा करना, लभ पाना, वृद्ध बढ़ना, मुद प्रसन्न होना, सह सहना, याच मांगना, वृत होना, ईक्ष देखना, निरीक्ष देखना अथवा निरीक्षण करना, वंद प्रणाम करना, भाष कहना, कूर्द कूदना, यत यत्न करना, शिक्ष सीखना, कंप कांपना, भिक्ष मांगना, ईह चाहना, शुभ शोभित होना, रम लगना अथवा रमण करना।
बहुत ही सुंदर धातुएँ आई हैं। ये हमारे बोलचाल में, लेखन में बहुत प्रयोग होती हैं, बहुत प्रयोग होती हैं। इनको आपको बहुत अच्छी प्रकार से स्मरण करना है। अब इसी प्रकार की डॉक्टर कपिल देव जी बहुत अच्छी अच्छी सामग्री हमें दे रहे हैं। <laughs> उनका बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहिए हमें। कितनी व्यवस्थित सामग्री दी है उन्होंने हमें। आइएगा तो ये शब्दकोश आपको याद करना है। आगे हम देखते हैं क्या और करना है। सूचना का विभाग, सिंह से लेकर मार्ग तक रामवत रूप चलेंगे तो चलाइएगा, कोई परेशानी नहीं है। पर चलाने सबके हैं जी, सबके नोटबुक पर लिखिएगा तभी अभ्यास होगा। और ख, सेव से लेकर के रम तक, सेवतेवत, पर सेवते के रूप हमने आपको बताया ही नहीं है, तो तो आगे बताएँगे, आज ही बताएँगे <laughs> सेव के समान। तो अब हमने जो बात कर रहे थे, दो प्रकार की धातुएँ होती हैं, परस्मैपदी और आत्मनेपदी, दो प्रकार की धातुएँ हैं। तो परस्मैपदी तो हमने बहुत सारी अभी पढ़ ली, अभी तक परस्मैपदी परस्मैपदी चल रही थी। अब आत्मनेपदी धातुओं का भी नंबर आ गया। तो आज जितनी भी धातुएँ हैं इसके अंदर, कितनी धातुएँ हैं पता है आपको? अठारह धातुएँ, अठारह धातुएँ हैं। तो अठारह धातुएँ सारी की सारी आत्मनेपदी हैं। इसके रूप थोड़े से अलग चलते हैं, उनको अब याद कराना ये आरंभ करेंगे। आइएगा व्याकरण पाठ में देखेंगे युष्मद, एक तो युष्मद के रूप पूरे याद कराएँगे। अभी तक हमने केवल प्रथमा विभक्ति के याद किए थे, अब सभी सातों विभक्तियों के करेंगे। और लट लकार आत्मनेपदी धातुओं, जो जो धातुएँ हैं उनका लट लकार केवल, और सप्तमी विभक्ति के नियमों को बताएँगे, और श्चुत्व संधि, एक संधि बताएँगे। तो आइएगा नंबर एक, युष्मद शब्द के पूरे रूप स्मरण करो, देखो शब्द संख्या 35। तो पीछे पुस्तक खोल लीजिएगा, 35 ये शब्द रूप संख्या है और पृष्ठ संख्या आपकी है 134। ठीक है, चलिए देखते जाइएगा और पुस्तक में भी बाद में देखिएगा। युष्मद तू, त्वम युवाम यूयम, त्वाम युवाम युष्मान, त्वा वाम वह। द्वितीय विभक्ति में दो दो रूप बनते हैं, ठीक है जी। त्वया युवाभ्याम युष्माभिः, तुभ्यम युवाभ्याम युष्मभ्यम, ते वाम वह। चतुर्थी विभक्ति में भी दो दो रूप बनते हैं।
त्वत युवाभ्याम युष्मत, तव युवयोः युष्माकम, ते वाम वह। तो षष्ठी में भी दो रूप बनते हैं। त्वयि युवयोः युष्मासु। अब इसमें विशेष क्या है? इसमें द्वितीय विभक्ति, चतुर्थी विभक्ति, षष्ठी विभक्ति में दो दो रूप बनते हैं। ठीक है? तो आपको ये दो दो रूप याद करने हैं। और षष्ठी का दूसरा रूप और चतुर्थी का दूसरा रूप एक समान होते हैं। तो बस एक याद कर लीजिएगा, दोनों के याद हो गए। सरल। तो इनको आपको अवश्य याद करना है। अब आइएगा नंबर दो, सेव लट आत्मनेपदी। ठीक है, ये मैंने आपको बतला दिया कि दो प्रकार की धातुएँ होती हैं, कौन कौन सी? एक परस्मयी पदी, जैसे भू और ये पठ आदि, ये कैसी है? परस्मयी पदी। और दूसरे प्रकार की धातु होती है आत्मनेपदी, जैसे सेव, ईह और आपका ईक्ष। तो इस प्रकार की ये धातुएँ हैं। तो ये तो हमने पढ़ ली अभी और आगे भी आएंगी, परंतु अब आज हम इस अभ्यास से इन धातुओं को पढ़ना आरंभ करते हैं। इनके रूप कैसे चलते हैं, दसों लकारों में इनके रूप भी अलग होते हैं, पर हम पहले एक लकार के याद करा रहे हैं, ये एक लकार के याद करेंगे, राइट। आ जाइएगा। सेव लट आत्मनिपद, सेवते सेवेते सेवन्ते, सेवसे सेवेथे सेवध्वे, सेवे सेवावहे सेवामहे। ठीक है। अब आगे इन्होंने संक्षिप्त रूप भी दिखा दिया। संक्षिप्त रूप भी याद हमें करना चाहिए, क्योंकि इसका हमने याद कर लिया, अब दूसरों का भी बनाना है हमको। के लिए संक्षिप्त रूप देखिएगा आप। अते एते अन्ते, असे एथे अध्वे, ए आवहे आमहे। तो इसमें जो धातुएं दी हैं उस धातु में ये संक्षिप्त प्रत्यय जोड़ते चले जाइए, बस जोड़ते चले जाइए, अपने आप बन जाएगा। तो ये सरल पद्धति इन्होंने बता दी हमें।
संक्षिप्त रूप लगाकर लभ आदि के रूप बनाओ, जैसे लभते, वर्धते, मोदते, वर्तते, ईक्षते, वंदते, भाषते, कूर्दते, यतते, शिक्षते, ईहते, शोभते, रमते। तो एक एक रूप दिखा दिया जी। अब आपको तीनों वचनों में और तीनों पुरुषों में बनाना है संक्षिप्त प्रत्यय लगा करके, राइट। अब आइएगा सूचना। भ्वादिगण एक, ये भ्वादिगण क्या है? पहला गण है धातु पाठ के अंदर, इसलिए एक लिखा है कि सभी आत्मनेपदी धातुओं के रूप सेव के तुल्य चलेंगे। पूर्वोक्त रुचत्रयी आदि आत्मनेपदी धातुओं के भी रूप सेव के तुल्य चलेंगे। तो भ्वादी गण के अंदर जितनी भी आत्मनेपदी धातुएँ हैं, रूट्स हैं, उन सब के रूप सेव के समान ही चलते हैं और परस्मैपदी के भवती के समान चलते हैं। ये पहले ही बता दिया हमें, ठीक है। और कह रहे हैं अभी इससे पहले बीच बीच में कहीं ये आत्मनेपदी धातु का एक एक रूप दिखा दिया था, जैसे रुच आई थी रोचते, त्रयी आई थी त्रायते, तो उनके रूप भी आपको इसी के समान बनाने हैं। अब बनाने हैं आपको तीनों वचनों में, तीनों पुरुषों में और लट लकार में। तो पहले तो मैंने छोड़ दिया था, आपको कह दिया था भाई एक प्रथम पुरुष एक वचन का ही याद कर लो, परंतु अब आपको तीनों वचनों में तीनों पुरुषों में बनाना है, ठीक है। तो ये कार्य आपको दिया जा रहा है, इसको अवश्य करना है, तभी आगे गति होगी। अब आइएगा आगे नियम, स्टार के सभी नियम हैं, बहुत ही विशेष नियम है। नियम बहत्तर, आधारोधिकरणम, ये सूत्र है। हिंदी का अर्थ देखते हैं इसको। इसका किसी क्रिया के आधार को अधिकरण कहते हैं। कोई भी क्रिया है उसका आधार, आधार माने उसका बेस, कहां पर हो रही है वो क्रिया, कहां हो रही है, जहां हो रही है वही आधार होता है, वही क्या होता है, अधिकरण होता है। <laughs> जो आधार होता है वही अधिकरण होता है। किसका आधार? क्रिया का आधार, ठीक है। किसी भी प्रकार की क्रिया हो, किसी भी प्रकार की, चाहे गमन क्रिया हो, चाहे स्थिर क्रिया हो, किसी भी प्रकार की क्रिया हो, जहां पर या जिसमें वह कार्य किया जाता है तो वही आधार होता है, वही अधिकरण होता है। अब अधिकरण ये नाम रख दिया, ये क्या है? ये पंडित जी सूत्र हैं, नाम रखने वाले सूत्र हैं। <laughs> तो अब उस नाम को रखने से क्या करना है, तो आगे नियम तिहत्तरवा बतला रहे हैं, सप्तम्यधिकरणे च।
कहते हैं अधिकरण कारक में सप्तमी विभक्ति होती है। जिसका नाम अधिकरण कारक रखा है, उसमें कौन सी विभक्ति होती है? कहते हैं सप्तम्यधिकरणे च सप्तमी विभक्ति होती है तो वही कहा इन्होंने सप्तमी होती है। जैसे विद्यालये पठति, क्या? विद्यालये पठति। सः विद्यालये पठति। राइट। अब ये पट, ये कर्ता हो गया, ये क्रिया हो गई। तो क्रिया, हमने कहा क्रिया का जो आधार होता है, तो ये पठन क्रिया कहाँ हो रही है? कहाँ हो रही है जी? घर में हो रही है? नहीं। गली में हो रही है? नहीं। खेत में हो रही है? नहीं। मार्केट में हो रही है? नहीं। मंदिर में हो रही है? नहीं। तो कहाँ हो रही है? विद्यालय में। ये पठन क्रिया कहाँ हो रही है? विद्यालय में। वो कहाँ पढ़ता है? विद्यालय में। तो क्रिया का आधार क्या है? ये विद्यालय। तो विद्यालय की क्या हुई? अधिकरण संज्ञा, अधिकरण कारक बन गया ये। तो अधिकरण कारक में कौन सी विभक्ति होती है? सप्तमी। तो इनमें क्या कर दी? सप्तमी, विद्यालय। समझ में आ गया? सरल तरीके से अब कोई भी आपको परेशानी नहीं होनी चाहिए। इसी प्रकार से पाठशालायाम उपाध्यायाः सन्ति। ठीक है, अब देखिएगा, मैंने बोला था चाहे क्रिया किसी भी प्रकार की हो, चाहे अस्तित्व को बतलाने बतलाने वाली हो, तो भी उसका जो आधार है उसमें सप्तमी होगी। देखिएगा क्या है, पाठशालायाम उपाध्यायाः सन्ति। इसमें क्रिया क्या है? ये संति माने हैं, अस्तित्व माने अस्तित्व क्रिया है ये। तो हैं, तो हैं क्रिया ये कहाँ है? कहाँ है ये उपाध्याय लोग कहाँ हैं? हैं क्रिया का आधार, अस्तित्व क्रिया का आधार क्या है? पाठशालायाम, पाठशाला में। तो इसलिए इस क्रिया का आधार क्या हुआ? पाठशाला। <laughs> ठीक है, तो पाठशाला में सप्तमी हो गई, रमा के समान रूप चल गया। तो आपको इसमें कंफ्यूजन नहीं हो ना कि भाई या तो क्रिया का आधार क्या है, क्रिया तो कुछ है, क्रिया है। तो मैंने कहा क्रिया किसी भी रूप में हो, चाहे अस्तित्व को बतलाने वाली हो, चाहे गमनत्व को बतलाने वाली हो, चाहे सोने को बतलाने वाली हो, किसी भी प्रकार की क्रिया हो सकती है। ठीक है, वह क्रिया जहां है तो है, है कहां है? पाठशालायाम। समीचीनम। नियम चौहत्तर, विषय में, वारे में, अर्थ में तथा समय बोधक शब्दों में सप्तमी होती है। ठीक है, सप्तमी और कहां होती है? कहते हैं कि विषय में विषय में हमें यानी इसके विषय में, उसके विषय में, जिसके भी विषय में तो तदवाची शब्द में, अथवा बारे में एक ही बात है, अथवा अर्थ में, और समय बोधक शब्द, जो भी समय बोधक माने काल को बताने वाले, टाइम को बताने वाले शब्द हैं, उनमें सप्तमी होती है। अब उदाहरण देखिएगा, मोक्षे इच्छास्ति, मोक्ष के विषय में इच्छा है, अर्थात मोक्ष के बारे में इच्छा है, ऐसा भी कह सकते हैं। तो किसके विषय में इच्छा है? मोक्ष। तो मोक्ष में कौन सी विभक्ति हो गई? सप्तमी। ये ध्यान रखना है आपको, ठीक है। दिने दिवसे प्रातः काले मध्याह्ने सायंकाले वा कार्यम करोति। तो ये सारे कैसे हैं? कालवाची, समयवाची, समय बोधक शब्द हैं, इसलिए सब में सप्तमी हो गई है। शैशवे यौवने वार्धक्ये वा पठति। तो ये भी सब समय बोधक शब्द हैं। शैशव एक समय होता है, काल होता है, तो यौवन काल होता है, वार्धक्य बुढ़ापा, तो माने शैशव काल में पड़ता है अथवा यौवन काल में पड़ता है अथवा बुढ़ापे में पड़ता है। <laughs> चलिए, बहुत अच्छी बात है। पढ़ने की कोई आयु नहीं होती, कभी भी हम पढ़ सकते हैं, ज्ञानी बन सकते हैं, ये परमात्मा ने हमको छूट दे रखी है। आइएगा, नियम पिचहत्तर संधि सूत्र पढ़ना है अब। स्तोश्चुनाश्चुः स या त वर्ग से पहले या बाद में श या च वर्ग कोई भी हो तो स और त वर्ग को क्रमशः श और च वर्ग हो जाता है। जैसे रामस प्लस च रामश्च, कस प्लस चित कश्चित। तो आगे उदाहरण है, पहले इसको समझते हैं। ये कह रहे हैं कि स और त वर्ग, देखिएगा ये हमने प्रथम भाग में भी पढ़ा दिया है, इसलिए अब कोई कठिनाई नहीं होगी आपको। ये कह रहे हैं स, ठीक है, और त वर्ग, त वर्ग में क्या आता है? त, थ, द और ध और न, राइट, ये न आता है। कहते हैं कि ये पहले हो अथवा बाद में हो कहीं, माने इनमें से कोई भी एक अक्षर है वो इधर हो चाहे इधर हो, ठीक है। और कहते हैं बाद में श या च वर्ग कोई भी हो, इसी प्रकार से श और च वर्ग, तो श और च वर्ग क्या है? तो ये श और च वर्ग में क्या आता है आपका? च, छ, ज और झ और य है, राइट। अब देखिएगा, इनमें से कोई एक वर्ण हो और इनमें से कोई एक वर्ण हो और वो आगे पीछे किधर भी हो, इनमें से कोई वर्ण इधर भी हो सकता है, उधर भी हो सकता है, और इनमें से कोई वर्ण इधर भी हो सकता है, उधर भी हो सकता है, तो क्या हो जाएगा, ये वर्ण हैं, इन वर्णों को अपना जैसा बनाएंगे। कैसा बनाएंगे? ये ऐसा बनाएंगे, ये स को श हो जाएगा, ठीक है, और त को च हो जाएगा, थ को छ हो जाएगा, द को ज हो जाएगा, ध को झ हो जाएगा और न को य हो जाएगा। <laughs> बन गई बात, ठीक है। अब देखिएगा आगे इनका उदाहरण देखिएगा, रामस प्लस च, यही उदाहरण है, देखिएगा रामस, ये जो स है, ये जो विसर्ग दिखता है राम, तो ये विसर्ग सही था पहले, तो वो वाला स है, विसर्ग बाद में होता है, तो पहले ये सूत्र लगते हैं। तो रामस प्लस च, अब देखिएगा इस सूत्र ने कहा कि स और तवर्ग का यदि श और च वर्ग के साथ योग हो जाए, मिलन हो जाए, कहीं राम राम श्याम श्याम नमस्ते हो जाए जी, तो क्या हो जाता है जी, स को श और त वर्ग को च वर्ग हो जाता है। तो यहाँ पर देखिएगा ये स है और ये च वर्ग है, तो मिलन हो गया, नमस्ते हो गई, राम राम हो गई जी। तो इन्होंने कहा भाई बदलो हमारे वर्ग में, हमारे जैसे बदलो। तो इन्होंने कहा कैसा बदलना है जी, तो इन्होंने कहा जी ऐसा बदलना है आपको, <laughs> आपको ऐसा बदलना है। तो ये कैसे हो गए, रामश बन गया जी, बदल गए। तो इन्होंने कहा कोई फर्क नहीं पड़ता जी, हम आप कहते हैं वैसे ही हो जाते हैं, चलिएगा। तो ये समझ में आ गया आपको। अब इसके उदाहरण और भी हैं, देखिएगा। कस प्लस चित कश्चित, सत प्लस चित सच्चित, शारंगिन प्लस जय शारंगिन जय। तो यहाँ पर न को क्या हो गया, य हो गया, तो वो पांचवा को पांचवा हो गया। याच प्लस ना याचिया, तो ना को क्या हो गया, इया। अब अंत में एक छोटी सी सूचना और दे रहे हैं, उसको भी पढ़ लेते हैं। बहुत आनंद आ रहा है, अब नई नई चीजें बहुत जल्दी से ग्रहण हो रही हैं। सूचना, स्मरण रखें कि रामः बालः कः आदि पुल्लिंग एक वचन में स के स्थान पर ही विसर्ग रहता है। <laughs> ये मैंने बता दिया, ये जो आपको दिख रहा था रामस, तो ये क्या था, इसके स्थान पर ही विसर्ग हुआ है, ये रामः, पहले ये था, उसको ही विसर्ग हो गया है, ठीक है। तो कह रहे हैं अतः संधि के कार्यों में स रखा जाता है। जब संधि करेंगे तो विसर्ग नहीं रखा जाएगा, यही रखा जाएगा, मूल रूप, मूल स्थिति रखी जाती है संधि में। आगे भी स बराबर विसर्ग ही संधि नियमों में समझें। तो ये मित्रों आज का अभ्यास हमने अच्छी प्रकार से समझ के पढ़ लिया, जो पढ़ने का भाग था। आगे की कक्षा में हम गृह कार्य करेंगे। अस्तु, अत्रैव विरमामः। सर्वेभ्यो नमो नमः।